दोस्तों मार्केट 225 पॉइंट गिरकर बंद हुई है। तो अब हम देखने वाले आरती इंडस्ट्रीज, Alkyl amines और Deepak nitrite में कि कहां पर हमें एक सपोर्ट बन सकता है और कहां पर हम इनमें अब एवरेजिंग कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं Deepak nitrite के चार्ट पर। Deepak nitrite इसमें 1780 के लेवल पर ट्रेड कर रहा है। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इसके लिए सपोर्ट और रजिस्टेंस कहाँ पर हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम निकालते हैं इसके लिए सपोर्ट। तो सपोर्ट्स निकालने के लिए मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट देखिए, पहले हम यहाँ से एक रैली पकड़ते हैं कि ये रैली एक्चुअली स्टार्ट कहाँ से हुई थी। तो ये रैली लगभग यहाँ से स्टार्ट हुई थी और ये इसका हाई है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो इसका पॉइंट फाइव का लेवल और पॉइंट सिक्स का लेवल कहाँ पर आया। सबसे पहले हम मार्क कर देते हैं पॉइंट फाइव का लेवल और फिर मार्क करते हैं पॉइंट सिक्स का लेवल। तो अब हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अभी पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स के लेवल इससे काफ़ी दूर है। तो देखिए ये एक ऐसी रेंज है जहाँ पर कि इसके लिए बायर्स हमें देखने को मिल सकते हैं, जहाँ पर जब जब ये स्टॉक यहाँ पर आएगा तो हमें यहाँ पर एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आ रही है। तो देखिए Deepak nitrite देखिए यहाँ कहीं पर आकर एक सपोर्ट लेने की इसकी उम्मीद है। अब देखिए अगर इसको ऊपर जाना होगा तो देखिए कैसे जाएगा। अगर आपके पास Deepak nitrite है तो आपको इन लेवल्स के आने का वेट करना होगा, जो कि निकल कर आता है 1350 से 1650 के बीच में इसको एक सपोर्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन आपके लिए कब कंफर्मेशन होगा कि जो इसका ये जो डाउन ट्रेंड जो चलता हुआ आ रहा था, ये लगभग देखिए अक्टूबर 2021 से लेकर और अभी देखिए जून 2022 आ चुका है, तो तब से लेकर ये एक ही ट्रेंड में देखिए नीचे की तरफ चलता हुआ आ रहा है। तो हमारे लिए कंफर्मेशन कब होगी, जब ये ऊपर की जो ट्रेंड लाइन है, जब ये इसको ब्रेक कर देगा ऊपर की तरफ विद वॉल्यूम, तब हम कह सकते हैं कि अब इसका ट्रेंड जो है चेंज हो चुका है। तो बाकी अगर आपको इसको एवरेज करना है तो उसके लिए फिर आपको 1350 के लेवल के आसपास आपको इसे एवरेजिंग करनी होगी। इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ आरती इंडस्ट्री के चार्ट पे, वहां पर हम देखते हैं कि अभी क्या बन रहा है। तो दोस्तों हम आ चुके हैं आरती इंडस्ट्री के चार्ट पे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये अपने बावन वीक हाई से कितना नीचे है। तो देखिए ये अपने बावन वीक हाई से लगभग अभी 40% नीचे ट्रेड कर रहा है। अब हम इसमें निकालते हैं इसके लिए सपोर्ट, तो उसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो देखिए मैं यहाँ से एक रैली पकड़ता हूँ और जो उसका हाई है हम वहाँ तक इसको प्लॉट कर देते हैं। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि आरती इंडस्ट्रीज अपने देखिए पॉइंट फाइव का जो लेवल है, पहले मैं उसको एक बार मार्क कर लेता हूँ। तो पॉइंट फाइव का लेवल और पॉइंट सिक्स के लेवल के बीच में देखिए अभी ट्रेड इसने करना स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों आरती इंडस्ट्री का जो चार्ट है थोड़ा सा देखिए मेरे ख्याल से ये अभी बियरिश है, क्योंकि देखिए इसने अभी एक राउंडिंग टॉप बनाया है। हो सकता है कि ये पॉइंट सिक्स के लेवल से थोड़ा ऊपर जाए, उसके बाद ये फिर यहाँ से हल्का सा कुछ इस तरह का हवा बनता हुआ हमें दिखाई दे, जिसे हम कहते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। तो कप एंड हैंडल पैटर्न में देखिए फिर ये और भी नीचे आ सकता है। तो ये थोड़ा सा मुझे लगता है कि यहाँ पर जिसका चार्ट है थोड़ा सा देखिए कमजोर चार्ट है। अभी इसमें हम एक चीज़ और देखते हैं कि देखिए कुछ टाइम पहले तक अपनी ये इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था, तो इसने देखिए अपने उस ट्रेंड लाइन के नीचे ही ट्रेड करना अब स्टार्ट कर दिया है। तो जो इसका एक अप ट्रेंड था अब वो देखिए खत्म हो चुका है और आने वाले समय में क्या यहाँ पर कप एंड हैंडल पैटर्न बनता है कि नहीं बनता है तो वो हमें देखना होगा। बाकी ये अभी अपने एकदम परफेक्ट पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर ये बाई चांस यहाँ पर कप एंड हैंडल पैटर्न बनाता है तो फिर इसमें काफ़ी दिक्कत की बात होगी और उसके बाद जिसमें लेवल्स है वो काफ़ी नीचे होंगे। मुझे लगता है कि ये फिर 550 तक भी आ सकता है। बाकी हमें यहाँ पर ये भी देखना होगा कि मार्केट उसमें पे कैसा रिएक्ट करेगी, क्योंकि मार्केट सुप्रीम है, जैसा मार्केट करेगी वैसा ही सब स्टॉक्स चलेंगे। इसके बाद हम चलते हैं Alkyl amines के चार्ट पर, वहाँ पर देखते हैं कि अभी हमें क्या दिखाई दे रहा है। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि Alkyl amines अपने बावन वीक हाई से कितना नीचे अभी ट्रेड कर रहा है। तो ये लगभग पैंतालीस परसेंट नीचे है अपने बावन वीक हाई से। और इसमें अब हम निकालते हैं इसमें एक सपोर्ट का लेवल, तो उसके लिए हम यूज़ करने वाले हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट देखिए हम एक रैली यहाँ से पकड़ लेते हैं और ये लगभग इसके भी पॉइंट फाइव का लेवल यहाँ पर भी नहीं आया है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं Deepak nitrite का चार्ट और Alkyl amines के चार्ट थोड़े अच्छे हैं आरती इंडस्ट्री के मुकाबले। और देखिए पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स के लेवल यहाँ पर ये किस तरह का रिएक्ट करता है अभी हमें ये देखना होगा। बाकी अगर आपको इसका एवरेज करना है तो इक्कीस सौ से लेकर फिर छब्बीस सौ रुपये तक की एक रेंज है जहाँ पर आप इसको एवरेजिंग कर सकते हो। दोस्तों इसमें एक चीज़ और है जिसे हमें देखना होगा, तो ऊपर से देखिए एक ट्रेंड लाइन हमें आती हुई दिखाई दे रही है। तो इन फ्यूचर अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ पर कहीं पर आकर थोड़ी देर सस्टेन करे और फिर आपको ये ब्रेक होती हुई दिखाई दे, तब आप कह सकते हो कि जो इसका जो इसका डाउन ट्रेंड था अब वो ख़त्म हो चुका है। लेकिन आपको इसको कुछ इक्कीस सौ से लेकर छब्बीस सौ रुपये के आसपास इसमें एवरेजिंग करते रहना चाहिए अगर आपके पास ये है और अगर आप चाहते हो कि आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हो तभी। लेकिन हमें ये ध्यान रखना होगा कि मार्केट किस तरह का रिएक्शन करेगी वो हमें देखना होगा, क्योंकि हो सकता है कि मार्केट अगर आगे जाकर काफ़ी और गिर जाएगी तो फिर जो भी हमने यहाँ पर डिस्कस किया है ये सब नहीं होगा, फिर ये स्टॉक भी और भी यहाँ से नीचे गिर सकते हैं। तो इस बात को आप जरूर ध्यान में रखें। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, अच्छी लगे तो Like कर देना। तो दोस्तों मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।